चार पशुओं का छोटा डेयरी फार्म बनाने के लिए हमें कितना खर्च आएगा और हमें कितनी कमाई होगी, इस बारे में हम पूरे वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, डेयरी खोलने से पहले हमें ध्यान ये देना होता है कि जो हम गाय रख रहे हैं या भैंस रख रहे हैं, एक गाय जो है वो हमारी कम से कम प्रतिदिन 18 से 20 लीटर दूध देनी चाहिए और भैंस प्रतिदिन 13 से 14 लीटर तक दूध देनी चाहिए। अब हम यहाँ पे बात करें कि खर्च, एक भैंस की कीमत हमें कितने खर्च में मिल जाएगी, तो एक भैंस हमें लगभग 80 से नब्बे हज़ार की मिलेगी और एक गाय जो हमें इस लीटर की दूध की है वो हमें कम से कम 40 से पचास हज़ार में मिलेगी। अब यहाँ पे देखिए, अगर हम दो भैंस और दो गाय रखते हैं तो उसका खर्चा आप जोड़ सकते हैं। अगर आप डेयरी सेट अलग से बनवाना चाहते हैं तो उसका भी खर्चा आपको लगभग पचास से साठ हज़ार रुपये आएगा। और अगर आप घर से करना चाहते हैं तो आपके पास पहले से सेट है तो ये खर्च आपका बच जाएगा। और देखिए, अगर आप पशु रख रहे हैं तो आपको चारा काटने की मशीन भी रखनी पड़ेगी, तो वो मशीन भी आपको लगभग आठ से दस हज़ार के बीच में आती है। तो दो पशु आपने, चार पशु आपने खरीदे, टोटल आपके पशु हो गए दो लाख अस्सी हज़ार के, और आपका शेड और चारा काटने की मशीन का खर्च हो गया साठ हज़ार। आपका टोटल खर्च आ रहा है तीन लाख चालीस हज़ार। अब हम बात करते हैं कमाई की। तो देखिए, कमाई आपके यहाँ के दूध के रेट और आपके मैनेजमेंट पे डिपेंड करती है। जी हाँ, क्योंकि अगर आपका पशु टाइम से गाभिन होगा और टाइम से बच्चा देगा और टाइम से वो दूध देने लगेगा तो आपका मैनेजमेंट बरकरार रहेगा। अब हम दूध की कमाई अगर जोड़े तो अगर भैंस का दूध मैक्सिमम आपके यहाँ चालीस रुपये लीटर का बिक रहा है और गाय का दूध अगर तीस रुपये लीटर में बिक रहा है तो आप जोड़ सकते हैं कि अगर आप कि भैंस का दूध ग्यारह लीटर जोड़ेंगे, क्योंकि बच्चा जो है वो भी दूध पिएगा। अगर आपकी भैंस जो है वो चौदह लीटर दूध दे रही है तो कुछ बच्चा भी पी लेगा, तो हम यहाँ पे ग्यारह लीटर ही अपनी भैंस का दूध जोड़ेंगे। दो भैंस का हमारे दूध हो रहा है बाईस लीटर। जी हाँ, अगर हम 40 के हिसाब से जोड़ते हैं तो हमारा 22 लीटर दूध हो रहा है आठ सौ अस्सी रुपये का। और अगर हम अपनी गाय जो है अगर अट्ठारह बीस लीटर दूध दे रही है, उन्नीस लीटर दूध दे रही है, तो हम उसे अठारह ही जोड़ेंगे क्योंकि कुछ बच्चा भी पिएगा। तो अठारह गुणे दो कर देंगे आप, तो आपका तीस रुपये लीटर भी अगर आपके गाय का दूध बिक रहा है तो एक हज़ार अस्सी रुपये का आपका दूध हो गया। टोटल दूध आपने बेचा उन्नीस सौ साठ रुपये का। अब हम यहाँ पे बात करेंगे कि इनके खाने का खर्च क्या आता है। तो अगर एक पशु आपका लगभग दिन भर में दो सौ रुपये का चारा और दाना दोनों खा रहा है प्रतिदिन, तो अगर आपके चारों पशु का खर्च लगभग आठ सौ से एक हज़ार रुपये आएगा। और ये सिर्फ हम एक प्रैक्टिकली आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो अगर हमसे कोई मिस्टेक होगी तो अपने छोटे भाई को क्षमा करने की कृपा करिएगा। यहाँ पर हम बात करेंगे कि प्रतिदिन हमने कितने रुपए का दूध बेचा और हमारे पशु प्रतिदिन कितना खर्च आ रहा है। तो देखिए, हमने चार पशुओं का दूध बेचा उन्नीस सौ साठ रुपये का और हमारे चार पशुओं का दिन भर का खर्च आया आठ सौ रुपये। तो टोटल हमारे माइनस कर के भी हमारे बच रहे हैं एक हज़ार एक सौ साठ रुपये और फिर भी अगर हम एक सौ साठ रुपये उनके और किसी खर्चे में जोड़ देते हैं तो भी हमारा अगर पर डे एक हज़ार भी बच रहा है तो आपके महीने की इनकम तीस हज़ार रुपये हो रही है मात्र चार पशुओं से। अब यहाँ पर हमें ध्यान ये देना है कि ये कमाई साल भर की नहीं है। जी हाँ, क्योंकि आपका पशु गाभिन भी होगा, बीमार भी हो सकता है, तो ये सारी चीज़ें आपके मैनेजमेंट पे डिपेंड करती हैं कि कैसे आप साल भर का दूध की क्वांटिटी मेंटेन करते हैं। और आप नए पशु ले आते हैं कि अगर आपका पशु गाभिन हो गया है या तो ड्राई पीरियड में है तो आप नए पशु ले आते हैं। और यहाँ पे हम ये भी ध्यान देंगे कि साथ में हमें एक्स्ट्रा इनकम भी हो सकती है, हम खाद भी बेच सकते हैं इनका, हमारे पशुओं की जो गोबर की खाद होती है उसको भी बेच सकते हैं। और देखिए, हमें एक्स्ट्रा इनकम के लिए एक काम ये भी करना पड़ेगा कि हमें अपने खेत में देखिए चारा लगाना पड़ेगा। जी हाँ, अगर हमें एक्स्ट्रा इनकम चाहिए तो हमें अपने पशुओं के लिए खेत में चारा, हरा चारा जो है वो उगाना पड़ेगा। तो ये हमारे चार पशुओं की कमाई और खर्च की छोटी सी गणित थी। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो मैं आपका छोटा भाई आपसे आग्रह करता हूँ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत लोग वीडियो तो देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, चले जाते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और ऐसे ही आपको पशु पक्षी से संबंधित जानकारी मिलती रहेगी। जय हिंद, जय भारत।